अब हम samson agonistes के key notes को डिस्कस करेंगे जो कि वन लाइनर के रूप में होंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला ही की नोट्स है कि ये जो samson agonistes है, ये जो samson agonistes है वो क्या है, ट्रेजिक क्लॉसेट ड्रामा है। अच्छा, ये हमारा ट्रेजिक क्लॉसेट ड्रामा क्या होता है, एक ऐसा ड्रामा जो सिर्फ और सिर्फ पढ़ने के लिए लिखा गया और ना कि स्टेज पर परफॉर्म करने के लिए। ठीक है, अगला देखो दूसरा पॉइंट क्या है इसमें, उन्होंने कहा कि ये जो samson agonistes है दोस्तों, samson agonistes वाज पब्लिश्ड, ये पब्लिश हुआ था विद किसके, मिल्टन्स पैराडाइज, जो रिगेन था, मिल्टन का जो पैराडाइज रिगेन था, ठीक है, उसके साथ samson agonistes को पब्लिश किया गया था कब, 1671 में। तीसरा, samson agonistes ड्रॉज करते हैं on the story of Samson, यानी कि ये जो आ, तीसरा पॉइंट है, अगर हम बात करें तो samson agonistes सैमसन की कहानी आधारित है, किस पर आधारित है ये story, draws on the story of Samson from, तो ओल्ड टेस्टामेंट, किससे ली गई है ये, ओल्ड टेस्टामेंट से ली गई है। ठीक है, ओल्ड टेस्टामेंट यहां पर आप पढ़ भी सकते हो, the old recounts the story as the told in the biblical book of जजेस। तो ये एक बिब्लिकल बुक है, यानी कि बाइबल से ली गई एक कहानी है, बाइबल पर आधारित एक कहानी है, ओल्ड टेस्टामेंट, ध्यान बनाए रखना। ठीक है, अगला samson agonistes स्टार्ट करते हैं इन मीडियास रेस, और ये मोस्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि samson agonistes जो प्ले है इनका क्लॉसेट ड्रामा है, ये एक मीडियास रेस है। अब आपको ये शब्द समझना पड़ेगा, मीडियास रेस क्या होता है, in the middle of the story, यानी कि कहानी जो है वो बीच में से शुरुआत हो, किसी भी कहानी की किसी भी स्टोरी की बीच में से शुरुआत हो, उसको हम कहते हैं मीडियास रेस। इसमें भी सैमसन जो है वो फिलिस्तीन की कैद में आ, पाया जाता है, जहां पर उसको अंधा कर दिया जाता है, वहां से इस कहानी की शुरुआत होती है, ठीक है, ड्रामा की। तो इसीलिए ये क्या है, samson agonistes स्टार्ट होता है मीडियाज रेस, ध्यान बनाए रखना। फोर्थ के बाद अगर हम फिफ्थ पॉइंट के, अच्छा यहां पर यह बताया गया कि मीडियास रेस क्या होता है। The play Samson Agonist begin होता है in the medias res, Samson is shown <coughs> दिखाया जाता है इन दी बॉन्डेज, बंधन में दिखाया जाता है, अंडर दी फिलिस्तीन, किसके, फिलिस्तीन के under. The Philistines have put out his eyes, जो फिलिस्तीन होते हैं वो उसकी आंखों को निकाल लेते हैं, यानी कि पुट आउट हिज आईज, उसकी आंखें निकाल ली थी, एंड फोर्स्ड हिम, और उसे विवश कर दिया, टू टॉयल, कठिन परिश्रम करने के लिए विवश कर दिया, इन चेन्स, जो बेड़ियों में जकड़ा हुआ था, बेड़ियों में जकड़े हुए ही क्या करा, इस पर कठिन परिश्रम करने के लिए भी विवश कर दिया। At the prison in Gaza, Gaza की जेल में। कहाँ बंद था ये? गाजा की जेल में। तो सीधी सीधी बात ये कह दी गई है, ध्यान बनाए रखना, नाटक सैमसन एगोनिस्ट मीडिया रे से शुरू होता है। सैमसन को बंधन में दिखाया गया है फिलिस्तीन के अधीन। किसके बंधन में? फिलिस्तीन के बंधन में। फिलिस्तीन जो थे उन्होंने उसकी दोनों आंखें निकाल ली हैं, उसे गाजा की एक जेल में बेड़ियों में जकड़कर मेहनत करने के लिए मजबूर कर दिया है। ये इस पॉइंट का मीनिंग है। अगला अगर हम बात करें नेक्स्ट दोस्तों, अगला मीनिंग क्या होगा कि Samson, Samson who was once a mighty warrior, Samson who means जो बाज था, once a mighty warrior, mighty warrior का मतलब होता है बहुत शक्तिशाली योद्धा था। He is made blind now, लेकिन अब उसको क्या कर दिया गया है, अंधा कर दिया गया है। And is put in Gaza, और गाजा की जेल में उसको बंद कर दिया गया है। At the mill with slaves. तो वो कहते हैं सैमसन जो कभी एक शक्तिशाली योद्धा था, अब वह अंधा बना दिया गया है और उसको गुलामों के साथ, गुलामों के साथ मिल में, मिल में गाजा में जो है रखा गया है। मिल से मतलब ये है कि मिल में जेल की कोठरी कह लो, जेल की कोठरी में उसको बंद करके रखा गया है। पांचवा point, Samson agonist is a Greek word. Most important चीज है, ध्यान बनाए रखना। सैमसन अगोनिस्ट कैसा शब्द है? एक ग्रीक वर्ड है। और इस सैमसन अगोनिस्ट जो कि एक ग्रीक वर्ड है, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब है सैमसन दी एथलीट या सैमसन दी रेस्टलर। ठीक है, तो इसका मतलब आप ध्यान से कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा। सैमसन अगोनिस्ट का ग्रीक, ये एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है Samson the athlete, Samson the wrestler. ठीक है, दोनों ही अर्थ होते हैं। दी क्लासिक ड्रामा डील्स करता है with the final phase of Samson life. जो क्लासिक ड्रामा होता है इसमें सैमसन के जीवन की फाइनल फेज को जो है क्या किया जाता है, डील किया जाता है। छह के बाद सातवां नंबर देखो, उन्होंने कहा कि on the title page of Samson Agonist Milton called it, Milton ने इसको कहा, क्या कहा, अ ड्रामेटिक पोइम बोला। यानी कि सैमसन ने, सैमसन एगोनिस्ट को मिल्टन ने क्या बोला, अ ड्रामेटिक पोइम बोला। Samson नंबर एक कैरेक्टर मनोआ, दूसरा कैरेक्टर है डिलीला, तीसरा कैरेक्टर है और हारा हराफा जो है वो चौथा कैरेक्टर है। हराफा दी गैथ, ये याद रखना, हराफा ऑफ गैथ, गैथ का हराफा, ठीक है। आर द कैरेक्टर्स इन, ये किस में कैरेक्टर दिखाए जाते हैं, ये सभी कैरेक्टर किसके हैं, तो samson agonistes के। किसके, जो कि एक क्लोसेट ड्रामा है, ब्लैंक वर्स में लिखा गया, ऑटोबायोग्राफिकल है, ठीक है। तो samson agonistes के ये सभी क्या थे, कैरेक्टर थे। Who is the hero of closet drama, Samson Agonist. ये जो samson agonistes है, इस क्लोसेट ड्रामा का हीरो कौन दिखाया जाता है, सैमसन दिखाया जाता है। Samson is the hero of Samson Agonist. अगला हम बात करें दी फॉलोइंग लाइन, नीचे कुछ लाइनें दोस्तों दी रखी हैं। सैमसन मेड कैप्टिव, सैमसन को कैप्टिव कर लिया है, यानी कि उसको आ, बंधक बना लिया है, और बंधक बनाने के बाद में उसको अरेस्ट करने के बाद में उसकी दोनों आंखें निकाल करके उसको ब्लाइंड अंधा कर दिया। एंड now, और अब in the prison at Gaza, और गाजा की जेल में अब उसको डाल दिया गया है। There to labour, और वहां पर ये क्या कर रहा है, लेबर कर रहा है। लेबर का मतलब परिश्रम कर रहा है। As in the common work house, जैसे एक कॉमन वर्क हाउस में काम किया जाता है वैसे ही उससे उस जेल में जो है अंधा कर देने के बाद उसकी आंखों में गर्म सलाखें जो हैं डाल दी जाती हैं, जिससे उसके दोनों आंखें जो है अंधी हो जाती हैं, और फिर उससे जेल में ही काम करवाया जाता है। On the festival day, okay, occurs in, ये सभी चीजें कहाँ होती हैं, तो the argument section of Samson Agonist, argument section of Samson Agonist मतलब ये हुआ, ध्यान से समझो कि निम्नलिखित पंक्तियां सैमसन ने बंदी बनाया जाता है, उसको अंधा कर दिया जाता है और गाजा की जेल में डाल दिया जाता है। एक त्योहार के दिन एक आम जैसे वर्किंग हाउस नहीं होता उसमें श्रम करने के लिए उसको ले जाया जाता है। ये सब चीजें कहाँ की हैं, तो samson agonistes की हैं। दस के बाद ग्यारह नंबर पे देखो, अगर हम ग्यारह नंबर पे दोस्तों बात करें तो how do the Philistine, how means कैसे, do the फिलिस्तीन, ये जो फिलिस्तीन वासी होते हैं वो सेलिब्रेट करते हैं सैमसन्स कैप्चर, सैमसन के कैप्चरिंग को, कि चलो हमने इतने शक्तिशाली योद्धा को पकड़ लिया जिसको कोई नहीं हरा पा रहा था सामने से, ठीक है। तो उसको सैमसन को पकड़ने के बाद में जो फिलिस्तीन वासी होते हैं वो किस तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, तो फिलिस्तीन सेलिब्रेट करते हैं his capture, उसको पकड़ने के बाद विद दी हॉलिडे, छुट्टी बनाकर, and a feast to their idol god Dagon, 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 इनको ध्यान बनाए रखना, उनके एक गॉड होते हैं जो डैगन होते हैं।
उन्होंने कहा फिलिस्तीन जो है वो सैमसन के पकड़े जाने का जश्न कैसे मनाते हैं? तो फिलिस्तीन उसके पकड़े जाने का जश्न अपने एक मूर्ति देवता होते हैं दागोन, ठीक है, क्या नाम होता है, दागोन या डैगन बोल सकते हो, ठीक है, के लिए छुट्टी और दावत के साथ मनाते हैं कि उस दिन खूब छुट्टी करते हैं और फीस्ट का मतलब होता है दावत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्या है कि सैमसन लेमेंट, सैमसन विलाप करता है his fallen condition, अपनी बुरी हुई इस बुरी स्थिति पर वो विलाप करता है। And most of his, most of all, वो सबसे ज्यादा किस पर विलाप करता है, his blindness, अपने अंधे होने पर। वो बाकी उसके बालों को काट दिया गया, उसकी शारीरिक शक्ति समाप्त हो गई, इन पर बहुत ज्यादा दुखी नहीं होता, लेकिन जो उसकी आंखों को निकाल लिया गया, इतना ज्यादा अत्याचार किया गया उसके ऊपर, उसको सोच करके वो उससे वह वह बहुत ज्यादा दुखी होता है। तो अपनी ब्लाइंडनेस पर, अपने अंधेपन पर वो बहुत ज्यादा दुखी होता है। तेरह नंबर का पॉइंट देखिएगा, क्या कहा गया है कि हु से एंटर्स, कौन एंटर करता है ऑन the stage, stage पर, at the distance and comment, और कमेंट करता है on the fallen hero and mutability, mutability of fortune, भाग्य परिवर्तनशीलता बोलते हैं इसको, ठीक है, एडिंग टू his pen. ये कौन होते हैं, कोरस होते हैं। कौन होते हैं, कोरस। अगला नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं चौदह नंबर पे, how does the chorus, जो कोरस होते हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं, योगदान देते हैं टू the progress के लिए ऑफ the drama, drama के प्रोग्रेस में वो अपना किस तरीके से योगदान देते हैं। मतलब ये हुआ कि कोरस नाटक की, की प्रगति के लिए, उसकी प्रोग्रेस के लिए, प्रोग्रेस में कैसे योगदान देते हैं, तो देखिएगा by supplementing Samson's analysis, Samson को एनालाइज करके ऑफ his fallen state, उसकी बुरी स्थिति को, परिस्थिति को एनालाइज करके, बाय लीडिंग हिम, उसको लीड करके into a further recognition of more okay abstractly philosophical nature के लिए। तो देखो उन्होंने सीधी सीधी बात कही है कि उसकी एक तो गिरी हुई अवस्था है, अवस्था है वो बहुत बुरी कंडीशन में है। बुरी कंडीशन के बारे में सैमसन के विश्लेषण को एनालाइज करके जो है और उसे एक अधिक सारगर्भित दार्शनिक प्रकृति की आगे कैलकुलेशन में ले जा करके ओके उसको क्या करते हैं, फिलोसफिकल नेचर को रिकॉग्निंग करते हैं।
तो आगे देखो, नेक्स्ट हमारा पंद्रह नंबर का है कि हु इज मनवा। मनवा कौन होता है? तो सैमसन ओल्ड फादर दिखाए जाते हैं। सैमसन के बूढ़े पिता कौन दिखाए जाते हैं? मनवा दिखाए जाते हैं। हु स्पीक्स, कौन बोलता है? The following line in Samson Agonist. Samson Agonist की कुछ लाइनों को मैं पढ़ रहा हूं, इन लाइनों को कौन बोलता है? इन लाइनों को दोस्तों कौन बोलता है? देखो लाइनें ये हैं, I can not praise thy marriage, मैं जो तुमने अपनी शादी की है ना, उस शादी की मैं प्रशंसा नहीं कर सकता, जो मैरिज चॉइसेस है उसकी, ठीक है। सन मेरे बेटा, रादर अप्रूव्ड देम नॉट, और ना ही मैं आपकी इस शादी को अप्रूव कर सकता हूं। तो जो सैमसन के पिता होते हैं मनोआ, वो स्पीक दीज लाइंस, इन शब्दों को बोलते हैं, और किससे? अपने बेटा से। जब वह अपने दुश्मन देश की लड़की से शादी कर लेता है तो उस शादी को अप्रूव नहीं करते हैं, तभी वहीं पर इस चीजों को बोला गया है। कौन सी चीजों को? कि मैं तुम्हारी शादी की पसंद की प्रशंसा नहीं कर सकता, तुमने जो अपनी शादी की पसंद यानी कि पसंदीदा शादी की है, इसकी मैं बिल्कुल भी प्रेज नहीं करूंगा, बिल्कुल भी प्रशंसा नहीं करूंगा मेरे बेटे, बल्कि उनसे मंजूरी भी नहीं दे सकता, और मैं इस शादी को रादर अप्रूव देम नॉट, बल्कि मैं आपकी इस शादी को अप्रूव भी नहीं कर सकता, मंजूरी भी नहीं दे सकता। तो ये कौन कहता है? उनके पिताजी मनोआ कहते हैं। किससे कहते हैं? अपने बेटा सैमसन से कहते हैं। भाई मनोआ कम्स टू गाजा, यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया कि जो सैमसन के पिता मनोआ थे कम्स टू गाजा, वो गाजा के लिए क्यों आए हैं? <clears throat> तो मनोआ, देखो यहाँ पे कहा गया मनोआ कम्स आते हैं टू गाजा, ठीक है, गाजा आते हैं टू अटेम्प्ट करने के लिए, टू गेन सैमसन रिलीज, कि सैमसन को रिलीज कर ले, छोड़ा ले, बाय पेइंग, चुका करके अ रैंसम। रैंसम का मतलब होता है रिश्वत, रिश्वत देकर टू हिज कैप्टर्स, जो कैप्टर थे जिन्होंने उसके बेटे को बंदी बनाया था उनको हम कैप्टर्स कहेंगे, अर्थात बंदी बनाने वाले। उनके लिए वो क्या करने गए थे? फिरौती देने गए थे, यानी कि रिश्वत देने गए थे। मनवा अपने बेटे को बंधक बनाने वालों को क्या रैंसम लेकर के गया था, डेट मीन्स फिरौती कह लो या कह लो रिश्वत देने के लिए वो गाजा जाता है, जिससे कि सैमसन की रिहाई हासिल करने का प्रयास कर सके, अपने बेटे को रिहा रिलीज करा सके। ठीक है, अगला 18 नंबर पे पॉइंट देखो भैया, 18 नंबर पे क्या कहा गया है, बोला गया हु अर्ज, कौन अर्ज करता है, who urges Manoah to drop the plan, कि अपने प्लान को ड्रॉप कर दें, of setting him free to let Samson remain in his condition of servitude in remuneration. Remuneration का मतलब होता है परिश्रम या मेहनताना, for his sins. Sins means होता है बेटा पाप। कौन मनवा से आग्रह करता है कि वह उसे मुक्त करने की योजना प्लान को छोड़ दें और सैमसन को उसके पापों के लिए पारिश्रमिक में उसकी दासता की स्थिति में ही रहने दें। ठीक है, उसकी दासता गुलामों वाली स्थिति में ही उसे रहने दें, उसको छुड़ाने का प्रयास छोड़ दें। तो ये बात कौन कहता है कि मैंने जो पाप किए हैं मेरी पाप वाली स्थिति में मुझे पिताजी रहने दो? सैमसन खुद कहता है अपने बारे में। तो सैमसन हिमसेल्फ, क्या लिखोगे भैया यहाँ पे? सैमसन हिमसेल्फ। ये बात कौन कहता है? सैमसन खुद कहता है। तो ये ऑप्शन आपका क्या होगा? सही होगा। 19 नंबर पे देखो, आफ्टर मनवा, जब मनवा लीव्स छोड़ देते हैं, दी निगोशिएट करना छोड़ देते हैं दी रैंसम पर, तो सैमसन फर्दर ओके बिमोन्स करता है his condition, who cries okay God of our fathers what is man. कौन कहता है? दी कोरस के द्वारा। ठीक है, तो उन्होंने क्या कहा यहाँ पे, सीधी सीधी बात कह दी है कि मनवा जब रैंसम के लिए बातचीत करने के बाद, मनवा ने फिरौती के लिए बातचीत करने के बाद सैमसन ने अपनी स्थिति पर और दुख जताया, और ज्यादा दुख जताता है, वह रोता है, मेरे पिता के भगवान यानी कि गॉड ऑफ our fathers, ठीक है, what is man. आगे देखो नेक्स्ट 20 नंबर पे देखिएगा, 20 नंबर पे क्या कहा गया, विच एक्ट, कौन सा एक्ट सोच दिखाता है the meeting between Samson and Delilah. Samson और डिलीला के बीच में आ, मीटिंग जो दिखाई जाती है वो कौन से एक्ट में दिखाई जाती है? एक्ट नंबर थर्ड में। यानी कि कौन से एक्ट में सैमसन और डिलीला के बीच जो है मीटिंग को दर्शाया जाता है, तो एक्ट नंबर थर्ड में। अब यहाँ पे Delilah is a lady, Delilah एक वो महिला है होम जिसके सैमसन फेल इन लव, जिसके साथ जो सैमसन होता है हमारे इस ड्रामा का जो हीरो होता है वो प्यार करने लगता है। सी चीटेड, लेकिन ये जो डिलीला होती है वो चीट करती है, धोखा देती है सैमसन को इनटू रिवीलिंग द सीक्रेट। और रिवीलिंग का मतलब होता है उजागर होना, द सीक्रेट, सीक्रेट रहस्य ऑफ हिज स्ट्रेंथ, अपनी शक्ति का, his long okay नजारिटी हेयर, जो उसके लंबे लंबे बाल होते हैं उनके बारे में कहा गया है कि नाजीर बाल होते हैं उनके। डिलीला वह महिला है जिसने सैमसन को, जिससे सैमसन को प्यार हो जाता है, उसने उसकी ताकत का रहस्य प्रकट करने में उसे धोखा दिया। और ये सैमसन क्या करता है, वो अपनी पत्नी डिलीला को अपनी स्ट्रेंथ, अपनी ताकत के रहस्य के बारे में बता देता है, लेकिन उसकी पत्नी उसको रहस्य जानने के बाद उसे धोखा देती है और उसके बालों को काट देती है। ठीक है, तो चलो अब आगे दूसरा कैरेक्टर, दूसरा पॉइंट, 21 नंबर का पॉइंट देखिएगा। अगर हम इसमें हु अटेम्प्ट्स, कौन अटेम्प्ट करता है to offer excuse for her betrayal of his secret to the Philistine. कौन होता है ये? डिलीला होती है। कौन होता है दोस्तों? डिलीला होती है। कि कौन फिलिस्तीन को अपने गुप्त राज से विश्वासघात के लिए बहाने की पेशकश करने का प्रयास करता है। यानी कि हु अटेम्प्ट टू ऑफर, कौन उसको ऑफर करता है एक्सक्यूज करने के लिए फॉर हर बेट्रायल, कि भैया तुम धोखा दो, ठीक है, of his secrets to the Philistines, ठीक है। तो वो कौन होता है? डिलीला होती है, जो अपने पति को सैमसन के सीक्रेट को जानने के बाद में उसे धोखा दे देती है और वो सभी सीक्रेट किसको बता देती है? फिलिस्तीन को बता देती है। 22 नंबर पे देखिएगा, how does Samson react, Samson कैसे रिएक्ट करता है to Delilah's offer of excuses. यहां पर उन्होंने कहा कि जो सैमसन होता है वो किस तरीके से रिएक्ट करता है, सैमसन जो है वो किस तरीके से रिएक्ट करता है। सैमसन डलीला के जो ऑफर होता है, डलीला के ऑफर को की पेशकश पर कैसी प्रतिक्रिया दिखाता है। डिलीला आती है और सैमसन के आगे कुछ ऑफर रखती है, उस ऑफर पर ये किस तरीके की प्रतिक्रिया करता है, किस तरीके का रिएक्शन देता है। तो सैमसन क्या करता है? रिफ्यूज कर देता है, मना कर देता है ऑल हर एक्सक्यूजेज, उसके सभी एक्सक्यूजेज को, and forces her to leave, और उससे विवश कर देता है, उसे मजबूर कर देता है कि भगवान के लिए तुम मुझे छोड़ करके चली जाओ यहाँ से, तुम्हारी तो शक्ल देखना भी हमको पसंद ना आया है, ठीक है, तुम्हारी जो आवाज आ रही है ना मेरे कानों में, उससे भी हमको घृणा हो रही है। तो वो कहता है कि तुम यहाँ मुझे, मेरी उपस्थिति पर मुझे छोड़ करके चली जाओ। अगला 23 नंबर पे देखो, 23 नंबर पे विच फिलिस्तीन, कौन सा फिलिस्तीन जाइंट, जाइंट का मतलब दैत्य, विजिट करता है सैमसन, तो वो हारफा होता है, ध्यान रखना। एंड बोस्ट करता है ऑफ his physical power, और अपनी फिजिकल पावर्स का दिखावा करता है, प्रवेश करता है अपनी, एंड एक्सप्रेसेस करता है रिग्रेट, डैट, और बड़ा रिग्रेट, पछतावा महसूस करता है डैट की अरे हम तो यार तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुना है कि तुम इतने पावरफुल हो, इतने शक्तिशाली हो, और ये क्या स्थिति है, सैमसन इज ब्लाइंड, तुम तो अंधे हो गए हो, और can no longer meet him on the field of combat, और तुम तो अब युद्ध के क्षेत्र में हमारा सामना भी नहीं कर सकते हो। तो देखो किस तरीके से कौन सा फिलिस्तीन दानव जो आता है, बीस्ट आता है सैमसन के पास और अपने शारीरिक कौशल का दावा करता है, और वो रेगरेट व्यक्त करता है, खेद व्यक्त करता है कि सैमसन अंधा है, अब उससे युद्ध के मैदान में नहीं मिल सकता। फील्ड ऑफ कम्बोट यानी कि युद्ध क्षेत्र में अब वो उससे नहीं मिल सकता। ऐसा व्यक्ति कौन है? विच फिलिस्तीन जाइंट, तो वो हारफा, हारफा, हारफा। टोटल 30 है, 30 पॉइंट है, और थोड़ी देर की वीडियो है, ठीक है। हाउ मैनी टाइम्स, कितनी बार सैमसन चैलेंज करता है हारफा को टू मॉर्टल कॉम्बैट, युद्ध के लिए, यानी कि जो हारफा होता है वो युद्ध के लिए कितनी बार लड़का, ललकारता है, युद्ध के लिए लड़ने के लिए कितनी बार ललकारता है, कौन? सैमसन। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां पर पूछा जा सकता है कि सैमसन ने कितनी बार चुनौती दी हारफा को टू मॉर्टल कॉम्बैट, कॉम्बैट युद्ध करने के लिए, तो 3 बार चैलेंज करता है, ठीक है। तो सैमसन चैलेंजेज हारफा, किसने दोस्तों? सैमसन ने। चैलेंज का मतलब चुनौती दी, किसको दी? हारफा को। युद्ध करने के लिए कितनी बार? 3 बार युद्ध करने के लिए, आओ और मेरा मुकाबला करो, सामना करो। But Harpha find excuses and finally departs, लेकिन जो हारफा होता है वो क्या करता है? बहाने ढूंढने लगता है, एक्सक्यूज फाइंड्स एक्सक्यूजेज, बहाने ढूंढता है, एंड फाइनली डिपार्ट्स, और अंत में वो वहां से चला जाता है। अगला क्वेश्चन 25 नंबर पे देखो, अगर हम 25 नंबर पे बात करें तो कौन सा है? हु डिस्क्राइब, कौन डिस्क्राइब करता है हारपाज स्टेट, हारफा की स्थिति को, ठीक है, ऑफ नॉट एक्सेप्टिंग, कि उसने स्वीकार नहीं किया, द मॉर्टल कॉम्बैट, युद्ध लड़ने के लिए, इन दी वर्ड, शब्दों को, his giant ship is gone, उसकी जायंट शिप चली गई, somewhat okay crestfallen, okay stacking with less conscionable strides. तो कौन होते हैं ये? कोरस होते हैं। जरा समझ लो, कोरस द्वारा उसकी अजय शक्ति, सॉरी, जो हारफा होता है वो क्या करता है कि जो मॉर्टल कॉम्बैट होता है, ठीक है, को स्वीकार ना करने की स्थिति का वर्णन शब्दों में कौन करता है? तो कौन करता है? कोरस करता है। पहली चीज, पहले का आंसर मिल गया। अगला क्या करता है? उसकी विशालता कुछ हद तक चरमरा गई। हिज जायंट शिप का मतलब होता है उसकी विशालता is gone somewhat, okay, crestfallen, यानी कि कुछ हद तक उसकी विशालता चरमरा गई।
कम अचेतन सक्षम कदमों के साथ पीछे चला गया। Stacking with less unconscionable strides, okay, आ, अपने कदमों को उसने पीछे हटा लिया और उसने युद्ध नहीं लड़ा। किसके साथ? सैमसन के साथ। किसने? हराफा ने। तो इन शब्दों, ऐसी चीजों का वर्णन कौन कर रहे हैं? कोरस। कोरस ये सब पूरी कहानी बता रहे हैं कि वहां की इस इस तरीके की स्थिति और परिस्थिति बनी थी। हु इज प्रेज्ड, कौन प्रशंसा करता है? For his invincible might and the magnitude of mind by the chorus, तो वो कौन होता है? सैमसन होते हैं। सैमसन होता है। कोरस द्वारा उसकी अजेय शक्ति और उसके दिमाग की विशालता के लिए किसका, किसकी प्रशंसा की जाती है? कोरस द्वारा। ध्यान बनाए रखेगा, बाय the chorus है ना, तो कोरस द्वारा किसकी प्रशंसा की जाती है? किसके लिए? इनविंसिबल माइट, उसकी अजेय शक्ति के लिए। इनविंसिबल जिसे जीता ना जा सके, जिस पर विजय हासिल ना किया जा सके, और माइट मीन्स जानते हो शक्ति, एंड हिज मैग्नीट्यूड, और उसकी मैग्नीट्यूड का मतलब होता, मैग्नीट्यूड मीन्स विशालता ऑफ माइंड, और उसके जो माइंड का विशालता थी वो कितना बड़े लेवल पे सोचता था। ये सब चीजें किसके बारे में प्रशंसा की गई है? कोरस के द्वारा। क्वेश्चन ये किया गया, कोरस के द्वारा इस तरीके की इनविंसिबल, इनविंसिबल माइट है, मैग्नीट्यूड ऑफ माइंड है उसके अंदर, ऐसी प्रशंसा किसकी करते हैं ये कोरस? तो हु के स्थान पर किसका नाम रख दोगे? Samson. Samson is praised, Samson की प्रशंसा की जाती है कि जो सैमसन है वो इनविंसिबल माइट है और मैग्नीट्यूड ऑफ माइंड है। और किसके द्वारा ये प्रशंसा की जाती है? कोरस के द्वारा। 27 के बाद 28 नंबर पे देखो, who comes to summon summon, क्या लिखा है? समन सैमसन टू पार्टिसिपेट, यानी कि कौन आता है? टू समन का मतलब होता है बुलाने के लिए, किसको? सैमसन को बुलाने के लिए कौन आता है? टू पार्टिसिपेट, कि वो पार्टिसिपेट करे, सम्मिलित हो, इन द गेम्स, खेलों में, एट डेगन्स फीस्ट, जो डैगन उनके जो गॉड थे, भगवान थे, उनके लिए जो भोज तैयार किया जा रहा था, उसके फीस्ट मीन्स होता है भोज के लिए। तो कौन आया था सैमसन को बुलाने के लिए? एन ऑफिसर, एक ऑफिसर आया था ऑफ द एनिमी, जो उसके शत्रु थे, उन शत्रुओं में से एक ऑफिसर इस बुलावे पत्र के साथ आया कि तुमको वहां पर पार्टिसिपेट करना है। 28 नंबर पे इन दी एंड, अंत में, हु गेट्स, कौन पाता है, his old strength back after praying to God, उसके कहने का मतलब यह है कि आखिर में भगवान से प्रार्थना करने के बाद किसे अपनी पुरानी ताकत वापस मिल जाती है। एट द एंड, अंत में, who gets his old strength, अपनी पुरानी शक्ति बैक वापस मिल जाती आफ्टर प्रेइंग टू गॉड, भगवान से प्रार्थना करने के बाद। तो किसको? सैमसन को। किसको दोस्तों? सैमसन को। आंसर होगा सैमसन। उनतीस नंबर का क्वेश्चन देखो, what Samson does, Samson क्या करता है? टू टेक रिवेंज, बदला लेने के लिए, बदला लेने के लिए सैमसन क्या करता है? तो सैमसन पुल्स डाउन, गिरा देता है, द पिलर्स को गिरा देता है, of the great Philistine temple, जो कि बहुत ही बड़ा फिलिस्तीन टेम्पल होता है, उसके पिलर्स को गिरा देता है, और of the god Dagon at Gaza, कहाँ? गाजा में। एज आ रिजल्ट, और जब वो टेम्पल गिर जाता है, जब पूरा का पूरा हाल गिर जाता है उसके पिलर्स, तो सैमसन अलोंग विद, यानी कि सैमसन अलोंग विद का मतलब के साथ, सैमसन के साथ ऑल his captors, उसको जो कैप्चर करने वाले लोग होते हैं, उसको जो बंदी बनाने वाले लोग थे, वो भी उस समय वहीं पर थे, आर डिस्ट्रॉयड, नष्ट हो जाते हैं। हाउ एवर, फिर भी this event does not take place on the stage, लेकिन ये जो इवेंट है लास्ट वाला, ठीक है, इसको आ, स्टेज पर स्टेज स्टेज पर प्ले नहीं किया गया, but is reported through the others, लेकिन दूसरों के द्वारा इसके बारे में जानकारी मिलती है। बदला लेने के लिए सैमसन क्या करता है? सैमसन गाजा में जो दागोन देवता होते हैं, दागोन देवता के महान फिलिस्तीन मंदिर के खंभों को गिरा देता है, और उसका नतीजा ये निकलता है कि सैमसन अपने सभी बंधकों सहित वहीं पर वो भी दब जाता है और दब करके नष्ट हो जाता है। हालांकि ये घटना मंच पर नहीं होती, लेकिन दूसरों के माध्यम से इसकी सूचना दी जाती है। अगला नेक्स्ट थर्टी नंबर पे देखिएगा, the character of Samson, Samson का कैरेक्टर एक्चुअली रिप्रेजेंट करता है, किस चीज को रिप्रेजेंट करता है? इसमें samson agonistes में जो सैमसन नाम का कैरेक्टर है वो किस चीज को रिप्रेजेंट करता है? तो blind state of Milton, Milton की ब्लाइंड स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, मिल्टन की अंधी अवस्था को, अंधेपन को रिप्रेजेंट करता है। जिस तरीके से सैमसन samson agonistes में अंधा होता है, क्योंकि John Milton भी चवालीस वर्ष की उम्र में सोलह सौ बावन में पूरी तरीके से अंधे हो चुके थे। अगला मिल्टन डिस्क्राइब करता है Samson's as being eyeless in Gaza. अब यहां पर बड़ा इंपॉर्टेंट एक चीज आएगी, eyeless in Gaza a phrase, एक फ्रेज है that has become the most quoted okay line in Agonist. Agonist में सबसे ज्यादा कोटेड लाइन बन गई the phrase represent ये फ्रेज जो है रिप्रेजेंट करती है the blind state of Milton also, Milton के ब्लाइंड अंधेपन को भी रिप्रेजेंट करती है। अब ये जो 31 पॉइंट है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको कहीं नोट डाउन कर लेना। विच नॉवलिस्ट, ऐसा कौन सा निबंधकार है जो यूज करता है इस फ्रेज को, I lace in Gaza, I lace in Gaza phrase को यूज करता है एज द टाइटल, अपने टाइटल के रूप में फॉर हिज 1936, जो 1936 में उनका एक नॉवेल आया था आई लेस इन गाजा। तो आई लेस इन गाजा के नाम से एल्डुअस हैक्सले, आई लेस इन गाजा के नाम से एल्डुअस हैक्सले क्या करते हैं, एक निबंध की रचना करते हैं। और ये जो टाइटल उठाते हैं वो कहां से उठाते हैं, एल्डुअस हैक्सले आई लेस इन गाजा, ये samson agonistes से ही उठाते हैं। ठीक है, तो ध्यान बनाए रखना इनका नाम दोस्तों। इसके बाद 32 नंबर पे देखिएगा, 32 नंबर पे एस टी कॉलरिज ने कुछ कहा है। एस टी कॉलरिज सेड कहते हैं Samson Agonistes is the finest imitation, बहुत ही अच्छी इमिटेशन है of the ancient Greek drama की, यानी कि इमिटेशन का मतलब नकल करना, यानी कि बहुत बखूबी नकल की है एंशिएंट ग्रीक ड्रामा की। That ever has been and ever would be written, जो हमेशा रहे और हमेशा लिखे गए। तो क्या उन्होंने कहा कि किसने कहा samson agonistes प्राचीन ग्रीक जो ड्रामा होते हैं का सबसे अच्छा अनुकरण है जो कभी भी रहा है और कभी या कभी लिखा जाएगा। तो ऐसे व्यक्ति वो कौन थे? एस टी कॉलरिज थे। कौन थे? S T Coleridge. अगला हम बात करते हैं 33 नंबर पे, विच वर्क, कौन सा वर्क John Milton का हैज बीन कॉल्ड कहलाता है a vehicle of Milton's Turkish concept of women. Most and most important, most and most important point है, नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, कि John Milton के कौन से वर्क को मिल्टन आ, a vehicle of Milton's Turkish contempt for women, इसका मतलब ये हुआ कि महिलाओं के लिए तुर्की की अवमानना का एक वाहन। खैर उससे कोई मतलब नहीं, Hindi विंदी से कोई मतलब नहीं। ठीक है, ये एक कॉन्सेप्ट है कि जो samson agonistes है, samson agonistes को एक अन्य नाम से भी पुकारा जाता है, a vehicle of Milton's Turkish contempt for women. तो अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए John Milton का कौन सा work a vehicle for Milton's Turkish contempt for women के लिए जाना जाता है, तो samson agonistes का नाम लेना है। किसका नाम लेना है दोस्तों? samson agonistes का। तो ये थे इसके कुछ की पॉइंट और हमने इसके सभी की पॉइंट आपको डिस्कस कर लिए। मुझे उम्मीद है यहीं से सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आपको इसकी Hindi समरी भी देखना है तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, आप जहां का, जा करके samson agonistes की Hindi summary, important key points वो सभी वहां पर एग्जाम पॉइंट्स को भी वो वाली वीडियो भी आप आसानी से देख सकते हो। ठीक है, तो चलो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।